वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आपको Google One एप्लिकेशन के अंदर Can't Reach का Error दिखाता है और Connection का Error दिखाता है इस तरीके से जैसे Can't Reach Google One, Check Your Network Connection, Refresh App तो Try Again वगेरा वगेरा के इसु दिखाता रहता है तो इस एसु को हम कैसे Solve कर सकते हैं यह मैं आपको इस वीडियो में पताने वाला हूँ तो वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल को भी Subscribe कर सकते हैं अगर आपको यूसफुल लगते है वीडियो ठीक है तो सबसे पहले यहां पर इस इस्सु को सोल्फ करने के लिए आपको मिनिमाइज आजाना है और अपने प्ले स्टोर में जाना है क्योंकि देखें कभी-कभी किसी किसी एप्लिकेशन के सेक्शन पर जाते हैं तो वहां पर ही आपको दिखाता है क्योंकि सर्वर डाउन होते रहते हैं या नए अपडेट लाएवे होते हैं तो तब भी आपको इस्टू आ सकता है तो यहां पर आपको सर्च करना होगा अपने प्ले स्टोर में जाकर गूगल वन एप ठीक है तो यह आपके समने आ जाएग तो अगर इसमें अपडेट आ रहा होगा इस तरीके से तो अपडेट कर लिजेगा और अपडेट करने के बाद फिर यहां से बैक ला दीजेगा बैक ला दीजेगा और अपने फॉन की सेटिंग्स में चाहिएगा तो फॉन की सेटिंग्स में भी हम चलते हैं अपने और ने का बेकार चलना होगा तो वह वहाँ पर सही चलने लग चाएगा ऐसे चैंसे होते हैं नेटवर्क अइरोपलेन मॉट को लगाने के बाद उसके बाद फिर यहां से बैक ला दिशेगा और एप से नोटिफिकेशन में जाहिएगा सियालप्स को खोल लिजेगा और यहां पर गूगल वन एप्लिकेशन को आपको फाइंड का लेना है ठीक है तो यह में भी आपको खाली वन भी लिखाल सकता है या गूगल भी आगे लिखावा हो सकता है तो वह आप खुछ से चेक कर लिजेगा कि आपके एंड्रोइड फोन में क्या लिखावा आ रहा है एप्लिकेशन मैनिजर में जाने के पाद तो यहां पर हम देख लेते हैं तो मोबाइल डेटा एंड वाइफाई पर जाना है देखें बैक्ग्राउंड में यहां पर डेटा को आपको बंद मिले तो स्टार्ट कर लेना है इस तरीके से अन्रिस्टिक डेटा यूसेज अगर आपको मिले तो उसको स्टार्ट कर लेना है और फिर उसके बाद जो है आपक पर जाना है और use network provided आपको दिखाए दे तो इस पर टिक करके लगा दीजे और अगर time zone आपको दिखाए दे time zone तो उस पर भी आप टिक करके लगा दीजे आप date में कुछ different रखना चाहें तो एक दिन का different रख सकते हैं एक दिन से जाद का मत रखिएगा तो बस आपको इत्ता ही करना है फिर आपकी जो problem होगी वो solve हो जाएगी तो ये process रहता है इसका बस अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप like कर दीजेगा और phone को अपने बंद करके जरूर खोल लीजेगा जिससे case to आ रहो हो तो वो solve हो जाए तो अगर व और आपकी यार